पुलिस थाने में युवक युवती को किया टॉर्चर, अब पुलिसकर्मियों के खिलाफ केस दर्ज। सेवा, सुरक्षा और सहयोग का नारा देने वाली Haryana Police के जवान किस कदर वर्दी की धौंस दिखाते हैं, कैसे किसी को भी थाने बुलाकर पीट देते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि ऐसे पुलिसकर्मियों के खिलाफ अब पुलिस अधिकारियों ने एक्शन लिया है। एक सब इंस्पेक्टर सहित तीन पुलिसकर्मियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। एक युवक युवती ने पुलिस अधीक्षक को शिकायत देकर आरोप लगाया था कि धारुहेड़ा पुलिस थाने में उन्हें बुलाया गया, बिना किसी एफआईआर दर्ज किए उनके साथ मारपीट की गई, युवक को तो निवस्त्र करके बेरहमी से पीटा गया। जिस मामले में एएसपी ने मामले की जांच की और जांच के बाद आरोपी पुलिसकर्मियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। दरअसल ये पूरा मामला ये है कि धारुहेड़ा निवासी युवक की शादी राजस्थान के खैरथल में हुई थी। शादी के बाद युवक समय पर घर नहीं जाता था, जिसकी एक महिला मित्र है। जब एसपी को पीड़ित युवक युवती शिकायत देने पहुंचे थे, तब युवक ने आरोप लगाया था कि पुलिस ने उसकी पत्नी के पिता के कहने पर उसे पुलिस थाने बुलाया और बिना किसी एफआईआर दर्ज करने के बावजूद उसके साथ पिटाई की गई। इस दौरान युवक की महिला मित्र को भी थाने बुलाया गया था, जहां उसके साथ भी मारपीट करके गाली गलौज की गई और छेड़छाड़ की गई। यहां आरोपी पुलिसकर्मियों ने सारी हदें पार करते हुए युवक को निवस्त्र करके पीटा और युवक की महिला मित्र से जबरन राखी बंधवाई। बाद में झूठे केस में फंसाने की धमकी देकर थाने से भगा दिया। इस मामले में युवक युवती दोनों ने पहले मेडिकल कराया और फिर पुलिस अधीक्षक के सामने शिकायत देकर न्याय की गुहार लगाई। युवती ने 14 जुलाई को एसपी को शिकायत दी थी, जिसके बाद एसपी ने मामले की जांच एएसपी को सौंपी थी। दैनिक भास्कर की रिपोर्ट के मुताबिक एएसपी की जांच में एसआई लेखराम, महिला हेड कांस्टेबल प्रेमलता व एक एसपीओ सूरत आरोपी पाए गए हैं। एएसपी की रिपोर्ट के बाद धारुहेड़ा थाना में पीड़िता की शिकायत पर एसआई, महिला हेड कांस्टेबल व एसपीओ के खिलाफ मारपीट, छेड़छाड़ व धमकी देने का मामला दर्ज किया गया है।